मेरी बच्ची तुम चिंता मत करो, मेरे होते हुए तुम्हे कुछ नहीं होगा, लगता है तुम अपने माता-पिता से विछड गई हो, मेरी बच्ची तुम अनात नहीं हो, आज से मैं तुम्हारी माह हूँ, अब तुम मेरे पास रहोगी एक जंगल में शेर सिंग नाम का एक शेर अपनी पत्नी शेरनी के साथ रहता था, वैसे तो शेर सिंग और उसकी पत्नी को किसी चीज की कोई कमी नहीं थी, वह दोनों अपने जंगल में खुशी से अपना जीवन यापन कर रहे थे, परन्तु शेर सिंग और उसकी पत्नी को हम और आखिरकार कुछ दिनों बाद वह दिन भी आता है जब शेर सिंग की पत्नी शेरनी दो बच्चों को जनम देती है जिनमें से एक शेर और एक दूद जैसी सफेद रंकी शेरनी होती है शेर सिंग बेटा पैदा होने से बहुत खुश होता है परनतु वहीं अपनी बेटी को देखकर शेर सिंग कहता है बेटी को लेकर उसी समय वहाँ से निकलता है और उसे पास के जंगल में लाकर वह अपनी बेटी को एक पेड़ के नीचे चोड़ कर वापस चला आता है। बेटी कर शेतान कालिया शेर के मूँ में पानी आ जाता है। कालिया शेर पर मार कर उसे वहीं रोक देती है। अरे दुष्ट कालिया शेर वहीं रुक जा। खबरदार जो तुने इस बच्ची को हाथ लगाया। कालिया शेर कहता है। गोल्डन शेर नी तुम मेरे शिकार के बीच में मत आओ। यह नौजात सफिर शेर शेर नी मेरा शिकार है। मेरी नजार इस पर पहले पड़ी है। मैं इसे खाकर अपनी बूप सांथ करूँगा। कालिया शेर की यह बात सुनकर, गोل्डन शेर नी फिर से अपनी शक्तियों से कालिया शेर पर हमला करती है और कालिया शेर को वहाँ से बढ़ा देती है। शौज़रिई टूम चिंता मत करो मेरे होते हुए तुम्हे कुछ नहीं होगा लगता है तुम अपने माता पिता से विछड़ गई हो मेरी बच्ची तुम अनात नहीं हो आज से मैं तुमारी मा हूँ अब तुम मेरे पास रहोगी मैं तुमारा पालन-पोशन करूंगी ये कैकर गोल्डन शेर्नी उस सफेज शेर्नी बच्ची को अपने साथ लेकर अपनी गुफा में आ जाती है। पर इख़र ऑन्टी शेर इतना आल सी था कि उससे सिखार कश नहीं होता था, बंटी के इस नाकारापन से शेर सिंग बहुत परीशान था, एक दिन शेर सिंग अपनी पट्णी शेरमी से kovन 것으로 है। ऐसे ही एक दिन शेर सिंग अपने बेटे बंटी को अपने पास बुला कर कहता है देखो बंटी मुझे तुमारी ये सब आज़तें बिल्कुल पसंद नहीं है मैं तुम्हें इस जंगल का राजा बनाना चाहता हूँ परंटो तुम तो इतने आलसी हो कि तुम से एक शिकार तक नहीं होता तुम इस जंगल को कैसे समालोगे बंटी इसी समय जाओ और जंगल में जाकर शिकार करो अगर आज तुम शिकार लेकर नहीं आए तो मैं तुम्हें जंगल का राजा कभी नहीं बनाऊंगा शेर सिंग की यह बात सुनकर पंटी वहां से चला जाता है शिकार ढूंटे ढूंते पंटी शेर पास के जंगल में आ जाता है तबी उसके सामने वे कालिया शेर आ जाता है कालिया शेर को देखकर पंटी शेर गबरा जाता है और वहीं रुप जाता है बंटी बोलता है यह कहकर शैतान कालिया शेर बंटी को अपनी शक्तियों से वहीं कैद कर लेता है वहीं शेर सिंग का चासूस भालू कालिया शेर को यह सब करते देख लेता है भालू भागा भागा उसी समय शेर सिंग के पास आता है और उसे सारी बात बता देता है अरे भालू यह तुम क्या कह रही हो कालिया शेर ने मेरे बेटे को कैद कर लिया है शेरनी जल्दी चलो वरना वे शेतान कालिया शेर हमारे बेटे को मार देगा शेर सिंग अपनी पत्नी शेरनी को लेकर अपने बेटे को बचाने के लिए उस जंगल में आ जाते हैं कालिया शेर शेर सिंग और उसकी पत्नी शेरनी को भी बंटी के साथ ही कैद कर देता है और एक शेरनी कैद हैं और मदद के लिए चिला रहे हैं सफेद सेरनी ने उनके पास आती है और उन सब को पिंज्रे से आजाद कर देती है तबी इतने में वह कालिया शेर भी आ जाता है। बदले में सफिर शेरनी भी अपनी शक्तियों से कालिया शेर पर हमला करती है क्योंकि सफिर शेरनी के पास ज्यादा शक्तियां थी तो वह कालिया शेर उसकी शक्तियों का सामना नहीं कर पाता है सफिर शेरनी कालिया शेर की जीमन लिला वहीं समाप्त कर देती है अभी इतने में वहाँ वह जादूई गोल्डन शेरनी भी आ जाती है शेर सिंग और उसकी पत्नी सफिर शेरनी का धन्यवाद करते हैं तभी गोल्डन शेरनी अपनी शक्तियों से देख लेती है कि वह सफिर शेरनी जो उसे जंगल में मिली थी वे इसी शेर और शेरनी की बेटी है तब गोल्डन शेरनी शेर सिंग और उसकी पत्ने को सारी बात बताती है गोल्डन शेरनी की बात सुनकर शेर सिंग को अपने केपर बहुत पच्टावा होता है वे अपनी पत्नी और बेटी से माफी मांगता है शेरनी और मेरी बच्ची तुम दोनों मुझे माफ कर दो शेरनी मैंने तुमसे जूट कहा था कि हमें सिर्फ एक बेटा हुआ है अपनी इस बहादुर बेटी को पोज समझ कर मैं इसे उस दिन जंगल में चोड़ाया था परन्तु आज मेरी इस बेटी ने हम सब की जान बचाकर ये साबित कर दिया है कि जो काम बेटा नहीं कर सकता है बेटी कर सकती है शेर शेंग अपनी बेटी सफेज शेरनी को वापस लेकर जंगल में आ जाता है वहां अकर्व है अपनी बेटी सफेज शेरनी को जंगल की रानी बना देता है उस दिन के बाद से शब खुसी खुसी जंगल में रहने रखते हैं वापस जीवित होकर गबर शेर बहुत खुश होता है और कोल्डन शेर का धन्यवाद करता है तभी शेर खान अपनी गुफा में बैठा आराम कर रहा होता है शेर खान बोलता है क्या हुआ सिंबा आज मेरे घर का रास्ता कैसे भूल गए जंगल में गबर और सिंबा नाम के दो शेर भाई रहते थे गबर और सिंबा दोनों भाई भहुत ही ताकतवर थे दोनों हर रोज जंगल में एक साथ सिकार करने के लिए निकलते थे और दोनों मिलकर जंगल के सभी जनवरों की रक्षा किय करते थे एक दिन जंगल का राजा कौन होगा इस बात कर अच्छा करने लिए जंगल के सभी जनवरों की सभा बैखती है तब ही बालु कहता है देखो गबर और सिंबा, तुम दोना भाई हमारे लिए एक समान हो, परंतु जैसा कि जंगल का नियम है, जंगल का राजा तो कोई एक ही होता है, जंगल के कानून के हिसाब से बड़ा भाई ही जंगल का राजा होता है, तो इस हिसाब से गबर तुम बड़े हो, मैं अपना मत तुम्हें दिता हूँ और तुम्हें अपना राजा मानता हूँ भालू की बात सुनकर सभी जानवर गबर अशेर को अपना मत देते हैं केवल एक दो जानवर ही सिंबा की तरफ होते हैं क्योंकि गबर शेर की मत में बोलने वाले अधिक जानवर थे तो गबरशे चुनाव जीत जाता है और जंगल का राजा बन जाता है परन्तु वहीं सिंबा को यह बात खटक जाती है उसे सभा में हुई अपनी बेज़ती स्विकार नहीं होती वह गुस्षे से वहां से चला जाता है सिंबा बहुत गुस्षे में होता है और जंगल में शेर्खान बाग की कुफा के पास आ जाता है शेर्खान अपनी कुफा में बैठा आराम कर रहा होता है शेर्खान बोलता है क्या हुआ सिंबा आज मेरे घर का रास्ता कैसे बूल लए सिंबा बाग को सारी बात बताता है कि जंगल के सभी जानवरों ने मिलकर गबर को अपना राजा मान लिया है और उसके हक में बोलने वाला कोई जानवर नहीं है सिम्बा की बात सुनकर शेर खान बाग उसका प्रस्ताव सिकार कर लेता है अगले दिन गबर शिकार करने के लिए निकलता है सिम्बा और शेर खान बाग उसे जंगल में घेर लेते हैं सिम्बा और शेर खान दोनों एक साथ गबर पर हमला करके उसे वहीं मार देते हैं गबर को मारने के बाद सिम्बा जंगल का राजा बन जाता है और जानवरों को बताता है कि उसके भाई गबर शेर खाई से गिर कर उसकी मृत्ति हो चुगी है जंगल के सभी जानवर सिंबा की बात पर विश्वास कर लेते हैं शेर खान बात और सिंबा दोनों जंगल पर राज करने लगते हैं सिंबा के राज में शेरखान बाग बेशिकर होकर शिकार करने लगता है वह जिसे चाहे उसे अपना शिकार बनाता है और दोनों मिलकर मज़े से शिकार का अनंद लेते हैं जंगल के सभी जानवर शेरखान और सिंबा के अत्यचारों से तंग आ जाते हैं वहीं एक दिन जंग शक्तियों से गबर शेर को वापस चीवित कर देता है। वापस चीवित होकर गबर शेर बहुत होता है और गोल्डन शेर का धन्यवाद करता है। तब ही कोल्डन शेर केता है मुझे Starred करता है । तरन्तु गोल्डन शेर, मैं अकेला सिंबा और शेर खान का सामना कैसे करूँगा। गबर के इतना कहते ही, गोल्डन शेर अपनी सारी शक्तियां गबर शेर को ते दिता है। गबर शेर मैंने अपने सारी शक्तियां तुम्हें तेरी है अब तुम जाओ और उन दोनों को अंजाम तक पहुंचाओ गबर शेर उसी समय सिंबा और शेर कान के पास आ जाता है गबर को जिन्दा देखकर शेर कान और जंगल के सभी जानवार हैरान हो जाते हैं अरे दुष्ट कद्दार मैंने तुझे अपने भाई से भी बढ़ कर क्यार किया परलतु तुने मेरे साथ ही कद्दारी की और इस शेरखान के साथ मिलकर मुझे मार डाला मैं तुझे नहीं छोड़ूँगा इतना कहकर गबबर शेर उसी समय अपनी शक्तियों से शेरखान और सिंबा को वहीं मार देता है और वापस जंगल का राजा बन जाता है अभी जानवर गबबर शेर के राज में वापस खुशी खुशी रहने लगते हैं